देश में एक बार फिर से ट्रेन हाथसे ने सबको थर्रा कर रख दिया। इस ट्रेन हाथसे में एसी क्लास के चार डिबे पट्री से उतरने बताया गए। जैसे ही ये हाथसा हुआ मौके पर आसपास के रहने वाले लोग सबसे पहले पहुँचे थे। मौके से सबसे पहले जो तस्वीर आई उन्हें देख कर समझा जा सकता है कि हाथसे के बाद यात्रियों में किस कदर हलकम्प मचा हुआ होगा। जानकारी के मताबिक खरीब दो पहर दो बच कर 37 मिनट के आसपास ये हाथसा हुआ बताया क्या। हाथसे के कुछ ही देर बाद इस ट्रेन में यात्रा कर रहे कुछ यात्रियों ने भी इस हाथसे के बारे में जो जानकारी सबसे पहले दी आप वो सुने। मालूम नहीं है लोग अपनी जाम बचा करके कैसे कैसे निकल रहे हैं। गोदाम बाग एक्सप्रेस, कटिहार, अमरित सर, आमर पाली एक्सप्रेस जैसी ट्रेनों का रूट बदलने का काम भी किया गया। वहीं इस हादसे के बाद हेल्प लाइन नंबर भी रेलवे की तरफ से जारी कर दिये गए हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे। आपको बता दें कि हादसे के तुरंट बाद रेलवे एक्शन में आया और मौके पर राहत के लिए टीम को भेजा गया। यहाँ पर 15 एंबुलेंस मौके पर मौझूद हैं जो खायलों को अस्पताल ले जाने में लगी हैं। बहीं उतरप्रदेश के सियम योग्यादी तिनाथ ने भी घटना पर पूरी नजर पनाये हुई है। उन्होंने तेजी से राहत के काम चारी रखने के निर्थेश दिये। उन्होंने घटना पर दुख व्यक्ति किया और घायलों के जल्द स्वस्त होने की काम ना भी की। हाला कि इस घटना के बारे में News 18 से बात करते हुए CPRO ने कहा कि हाथसे में एक व्यक्ति की मौत हुई है जबकि साथ यात्री घायल उन्होंने बताए। ये 14 बज़ कर 37 मिनट की घटना है जो प्रैमरी इंफॉमेशन हम लोगों को मिली है उसके हिसाब से 4-5 कोच डिरेल हुए है जो पत्री से उतरे हैं और राहत बचाओ की जो टीमें हैं रेलवे की वो साइट पे पहुँच गए हैं मेडिकल वैन साइट पे पहुँच गई है लेकिन जो जानकारी निकल कर सामने आ रही है उसके मताबिक दो यात्रियों की मौत हुई है और 26 के गरीब यात्री घायल हुए है हालाकि सही संख्या इसकी क्या है इसकी पुष्टी अभी प्रिशासन की तरफ से अभी तक नहीं की गई है हाद से के बात कि अगर बात की जा गया है ताकि जरूरत पढ़ने पर वहाँ पर भी मरीजों को इलाज के लिए भेजा जा सके नियूज 18 से बात करते हुए उतर प्रदेश के डिप्टी सीम प्रजीश पाठक ने हादसे को दुखत बताया और जानकारी थी कि इस हादसे में तीन यात्रियों की हालत अभी अभीर बनी हुई है वहीं एक जानकारी और निकल कर सामने आ रही है कि इस हादसे में 15 बोगियां पटरी से उतर गई थी जिन में से कुछ बोगियां पल्टी भी खा गए SDM मनकापुर ने जो जानकारी दी है उनके तरफ से जो जानकारी आही है वो ये बता रही है कि आधसे में 5 यात्रियों के मौत हो गई है 25 यात्री खायल हैं दो यात्रियों के पैर कटे हैं हादसे के बाद यात्री खिड़की के कांच तोड़कर बाहर की तरफ कुदे थे यहादसा जिलाही रेलवे स्टेशन के बीच गोसाई डेहवा में हुआ है अयो ध्या से इसकी दूरी 30 किलो मीटर जबकि लखनों से 130 किलो मीटर बताएं गई है गुरुवार को ट्रेन रात 11 बचकर 49 मिनिट के आसपास चंडी गर से रवाना हुई गुरुवार दो पहर जिलाही स्टेशन के पास ये पलट गई ट्रेन में सवार एक यातरी ने कहा कि गुंडा से 20 किलो मीटर दूर दो पहर करीब धाई बचे हाथसा हुआ यहां से मनकापुर स्टेशन 5 किलो मीटर दूर है हाथसा इतना भीशन था कि ट्रेन के कई डिब्बे पटरी से 100 मीटर दूर किरे एसी कोच के डिबों की खिड़कियों के शीशे तोड़कर यातरी बहार अपाए जहां पर हाथसा हुआ वहां से 4 पाई से उठा कर घायल यातरीों को अस्पताल ले जाया गया वही रात और बचाव के काम में SDRF की टीम भी चुटी हुई है इस हाथसे के बाद कॉंग्रेस अध्याक्ष मलिक आर्चुन खडगे ने कहा कि यहाथसा एक उदाहरन है कि किस तरह से मोधी सरकार ने रेल सुरक्षा को खत्रे में डाला है एक महिने पहले ही 11 लोगों की मौत होई थी जब कंचन ज्रंगा एक्स्प्रेस की माल गाड़ी से टकर होई थी रेलवे कमिशनर ने अपने रेपोर्ट में कहा था कि सिगनल फेल होना ऑपरेशन में कई सतर की गड़बड़ी को हाथसे का कारण बताया गया वही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और उनके रेल मंत्री को सीधे तोर पर इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए उन्होंने ये भी कहा कि हमारी एक ही मांग है कि एंटी कॉलिजन डिवाइस कबच को देश भर में रेलवे रूट में लगाया जाना चाहिए आईए अब आपको बताते हैं कि इस भीशन दुरगटना से पहले किन किन ट्रेन हाथसों ने देश को देहलाने का काम किया था ट्रेन हाथसों के अगर बात की जाए तो तारीक 2 जून 2024 पंजाब के फतेहगर साहिब में ट्रेन हाथसा पेश आया जहाँ पर सरहिंद के माधोपूर के पास दो मालगाडियां आपस में टकर आई और टकर में दो ट्रेन ड्राइवर घायल हुए थी इसके अलावा 17 जून की तारीक 2024 की तारीक आपको याद होगी पश्विमंगाल के नियू जलपाई गुडी में ट्रेन हाथसा हुआ और मालगाडी से कंचन जंगा एक्सप्रेस की टकर हुई थी सिया दा जाने वाली कंचन जंगा एक्सप्रेस को पीछे से दरसल मालगाडी ने टकर मारती थी टकर के बाद कंचन जंगा एक्सप्रेस की कई बोगियां डिरेल हुई थी और इस हाथसे में कई लोगों की मौत हुई जबकि 25 लोग इस हाथसे में भी घायल हुए थे इसके अलाबा हाथसा एक और सामने आया था 28 परवरी 2024 को जामताड़ा और विद्या सागर स्टेशन के बीच ये हाथसा हुआ था जिसमें 12 लोग ट्रेन की चपेट में आये थे और दो लोगों की समें मौत हो गई थी बताया ये गया कि डाउन लाइन से गुजरे थी बैंगलूरू ये शवनपूर एक्सप्रेस ट्रेन में आख का अंदेशा होने पर चालक ने गाड़ी रोकी थी चेकिंग के लिए और जब जब ट्रेन रोकी तो यात्री पट्रियों पर ही उतर गए दूसरी तरफ से अप लाइन से जा रहे ही एम्यू की चपेट में आने से ये हादसा हुआ इसमें यात्रियों की मौत हो गए 17 फर्वरी 2024 की बात करें तो दिल्ली में जखीरा फ्लाइ ओवर के पास रेल हादसा हुआ मालकाली के 10 डिबे पट्री से उतर गए थे मालकाली में लोही की शीट के रोल लोड थे जब ये हादसा हुआ हादसे से रेल्वे ट्रैक पर भी काफी नुकसान हुआ बाद में उसे ठीक करने का काम भी रेल्वे प्रिशासन के तरफ से किया गया था इसके अलावा 18 जनवरी 2024 की बात करें तो जारखंड के गमहरिया रेल्वे स्टेशन पर हादसा हुआ ट्रेन की चपेट में आने से चार लोगों की मौत हो गई थी उतकल एक्स्प्रिस की चपेट में ये लोग आये थे ट्रैक पार कर रहे थे और फॉग इसके पीछे कारण बताया गया कि फॉग की बज़ो से ये हादसा हुआ उधर 29 अक्टूबर 2023 का दिन भी याद कर लें क्योंकि आन्थ प्रदेश में दो पैसेंजर ट्रेनों की टकर हुई थी और इसकी बज़े से हादसा हुआ था हादसे की बज़े ट्रेन ड्राइवर और असिस्टेंट की लापरवाही बताये गई और कहा गया कि दोनों फोन पर क्रिकेट मैच देखने का काम कर रहे थे जिसकी बज़े से ये दुरघटना पेश आई इदर दो जून दोजार टेज की बात करें तो ओलीशा के बाला सोर में बड़ा हादसा पेश आया था और भीशन तम ट्रेन हादसा ये था जिसमें 296 लोगों की जान गई और 1200 से ज्यादा लुक हैल हुए थे बहानगा बाजार रेल्वी स्टेशन के पास ये ट्रिपल हादसा हुआ था क्योंकि कोरो मंडल एक्स्प्रेस की लूप लाइन में खड़ी मालगाडी से टकर हुई थी और टकर के बाद कोरो मंडल के कई डिबे पटरी से उतर गए थे दूसरी तरफ जागिरे थे दूसरी तरफ से एक और ट्रेन आ रहे थी येश्वनपूर हावला एक्स्प्रेस और इससे इन डिबो की टकर हुग गई और इसकी वज़े से भीशन हादसा हुगा था